दोस्तों, पाकिस्तान इस समय दुनिया का 9वां सबसे शक्तिशाली देश है, जो कि लंबे समय से अपने से ज्यादा बड़ी और ताकतवर देश भारत से लोहा लेने के लिए भारत से भी ज्यादा अपनी जीडीपी के एक बड़े हिस्से को केवल अपने डिफेंस पर ही खर्च कर देता है। इसके अलावा समय समय पर अमेरिका द्वारा रसिया के खिलाफ और चीन के द्वारा भारत के खिलाफ अपनी चालों को अंजाम देने के लिए भी अमेरिका व चीन ने जमकर पाकिस्तान को हथियार, पैसा और ट्रेनिंग मुहैया कराया है, जिसके चलते पाकिस्तान आर्थिक रूप से पिछड़ा होने के बावजूद भी भारत को खुली चेतावनी देने के पीछे नहीं हटता। और अब तुर्की और चीन के साथ मिलकर पाकिस्तान और भी तेजी से अपने आप को सैन्य रूप से मजबूत करने में लगा हुआ है, जहां पर वह इन देशों के साथ मिलकर नए नए मॉडर्न तकनीक के एडवांस और घातक हथियार खरीद भी रहा है और अपने देश में भी इनका निर्माण कर रहा है। इस वीडियो में हम वर्तमान समय में पाकिस्तान की सेना द्वारा ऑपरेट की जाने वाली टॉप 10 सबसे बेहतरीन हथियारों की जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आज आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करें जेट सी फाइटर जेट से। दोस्तों, पाकिस्तान के पास मौजूद फ्रेंच मिराज एयरक्राफ्ट काफी पुराने हो चुके हैं। फ्रांस से बिगड़े रिश्तों के चलते पाकिस्तान अब इन्हें अपडेट नहीं कर रहा है, इसलिए पाकिस्तानी एयरफोर्स अपनी रिटायर होने वाली एयरक्राफ्ट्स की कमी पूरी करने के लिए भविष्य में अपने खुद के फाइटर जेट के प्रोग्राम AGM और तुर्की के साथ मिलकर 5th generation fighter jet VFX project पर काम कर रहा है, जो कि भविष्य में उसे मिलेगी। लेकिन फिलहाल अपने थ्रस्ट की कमी को पूरा करने के लिए इन्होंने चीन से खरीदा है GMC medium weight single engine multi role aircraft, जिसकी थ्रस्ट वेट इंजन इसे आसमान में काफी फुर्तीला बना देते हैं। यह तकनीक अमेरिका के F aircraft में भी है। साथ ही इसकी एक्टिवली स्कैंड रडार गाइडेंस व चाइनीज PLA-15 व PL-10 जैसी एयर टू एयर मिसाइल्स के साथ मिलकर ये और भी ज्यादा घातक हो जाता है। वह दुश्मन की रडार को चकमा देने के लिए इस पर मौजूद स्टेल्थ कोटिंग के दम पर यह एयरक्राफ्ट बेहद ही खतरनाक साबित हो सकता है। इसके बाद GEM 7 team thunder French Mirage के साथ ही पाकिस्तान के पास मौजूद अमेरिकन F-16 भी जल्द ही एक एक कर पाकिस्तान एयरफोर्स से रिटायर हो जाएंगे और इसलिए पाकिस्तान ने चीन के साथ मिलकर उनकी कमी को पूरा करने के लिए बनाया है JF-17 thunder aircraft. China की रिजर्व इंजीनियरिंग की क्षमता के दम पर मिराज 2000 और F-16 इन दोनों ही एयरक्राफ्ट की तकनीक व डिजाइन से मिलकर बनाया है, जिसकी मॉडर्न तकनीक के मिश्रण और चाइनीज एयर टू ग्राउंड और एंटीशिप मिसाइल आदि के साथ अन्य कई एडवांस फीचर इसमें शामिल किए गए हैं। यही नहीं बल्कि इसका अगला वर्जन यानी JF Block 3 Pakistan का पहला सेट 0.5 जनरेशन तकनीक से लैस एयरक्राफ्ट होगा, जिसमें नए सेंसर्स, रडार सिस्टम व इमर्जिंग तकनीक को एडॉप्ट करने वाला इंजन भी होगा।
और साथ ही हथियारों के बाद जमीन पर मौजूद हथियारों की बात करें तो पाकिस्तान के पास 800 से ज़्यादा चाइनीज 100 मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर हैं, जो कि 40 से अधिकतम 120 किलोमीटर की दूरी तक के एक बार रॉकेट की बौछार कर सकते हैं। और कन्वेंशनल युद्ध में भारत और पाकिस्तान की सीमा पर यह एक गेम चेंजर हथियार साबित हो सकता है। कन्वेंशनल वार में यूं तो भारत के पास भी K9 वज्र जैसी खतरनाक सेल्फ प्रोपेल्ड हॉवित्जर हैं, तो इन मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान ने भी चीन से खरीदे हैं truck mounted ASH-15 heavy goods, जो कि 360 डिग्री हॉवित्जर और 40 से 72 किलोमीटर की दूरी तक 4 से 6 राउंड प्रति मिनट की दर से फायर कर सकती हैं। और यहीं पाकिस्तान ने 300 यूनिट चीन से रेडी टू यूज कंडीशन में खरीदी हैं। वहीं आगे वह इनका निर्माण अपने ही देश में करने लगा है। और इस हैवी जेट्स की खास बात यह है कि इसे न्यूक्लियर वारहेड से भी फायर किया जा सकता है, जो कि किसी भी देश की सीमा की छोटी परमाणु हथियारों के हमलों से तहस नहस कर सकता है। मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर्स व हॉवित्जर के अलावा पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज्यादा मैन बिल्डिंग्स रखने वाले देशों में से है। इनके पास अल जरजार, अल खालिद व TNT के साथ कई चाइनीज टैंक है और आगे यह तुर्की के साथ मिलकर के latest Al Khalid 2 full Turkish anti tank भी हासिल कर लेगा। लेकिन फिलहाल इन्होंने चीन से लिया है VT4 man building tank 1500 horse power engine के साथ। यह एक ऑटोमेटिक टैंक है जो कि न्यूक्लियर, बायो व केमिकल हथियारों से सुरक्षा रखता है। यह कुल 38 राउंड फायर कर सकता है, जिसमें से 3 D2 auto loaded हैं और इसकी अधिकतम रफ्तार 70 किलोमीटर प्रति घंटा व ऑपरेशनल रेंज 500 किलोमीटर से भी ज्यादा बताई जाती है। चीन इसे दुनिया का सबसे बेहतरीन टैंक बताता है। जब बात जमीन पर मौजूद ऐसे घातक टैंक की हो तो फिर इन टैंकों की काल बन रही मॉडर्न व घातक ड्रोन्स की जरूरत हर एक देश को होती है। और इस समय टैंक किलर के नाम से मशहूर Turkish Bayraktar unmanned air vehicle, जो कि यूक्रेन, रशिया व आर्मेनिया, अजरबैजान युद्ध के अलावा दुनिया भर के कई विवादित हिस्सों में अपना कमाल दिखा चुका है। और पाकिस्तान ने तुर्की के साथ मिलकर अपने ही देश में करीबन इसकी 48 से 50 यूनिट्स बनाने की डील की थी, जिसके तहत पाकिस्तान के पास यह खतरनाक ड्रोन आज मौजूद है। यही नहीं बल्कि पाकिस्तान के पास चीन का लेटेस्ट विंग लुंगी अपनी खुद की कई ड्रोन्स भी हैं, जो कि भारतीय टीम व हथियारों के लिए बेहद खतरनाक साबित हो सकते हैं। इसके बाद बैलिस्टिक मिसाइल पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताकत है। उसकी न्यूक्लियर वेपन्स, जिनके दम पर भारत पाकिस्तान पर कोई भी बड़ा एक्शन नहीं ले सकता।
और इसकी वजह से ही पाकिस्तान के सभी मुस्लिम देशों के बीच एक अलग ही धाक बनी रहती है। पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर वारहेड को कई शॉर्ट रेंज व मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल से गजनवी, शाहीन, अब्दाली, नस्र आदि के माध्यम से डिलीवर कर सकता है और लगभग 70 से 80% भारत को अपना निशाना भी बना सकता है। लेकिन शाहीन 3 जो कि 2750 किलोमीटर की रेंज के साथ पाकिस्तान की सबसे दूरी तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसके दम पर पाकिस्तान पूरे भारत को कवर कर सकता है। दूसरी ओर पाकिस्तान के पास अटैकिंग क्षमता है, लेकिन देश के लिए अटैक के साथ डिफेंस भी जरूरी है। फिलहाल पाकिस्तान अपनी डिफेंस के लिए सभी चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टम का इस्तेमाल करता है, जिसमें शॉर्ट रेंज के लिए HQ-7, medium range के लिए HQ-16 और वह लॉन्ग रेंज के लिए XQ-9 air defence system. Pakistan इसका कस्टम मेड वर्जन HQ-9 भी ऑपरेट करता है, जिसकी रेंज करीबन 130 किलोमीटर के आसपास है और यह भारतीय क्रूज मिसाइलों के मद्देनजर डेवलप किया गया है। और इसके बाद PNS Kuril class की फ्रिगेट, कुरिल क्लास की मिसाइल गाइडेड फ्रिगेट चीन द्वारा पाकिस्तान के लिए बनाई जाने वाली अब तक की सबसे एडवांस नेवल शिप है कि पाकिस्तान के पास मौजूद पुराने ब्रिटिश क्लास की मिसाइल गाइडेड डिस्ट्रॉयर को सपोर्ट करेगी। यह ब्रिगेड्स टी सबमरीन, एंटी एयरक्राफ्ट जैसे कई मिशन को अंजाम दे सकती है और साथ ही इन पर कमोद की एटलांटिक 7 या एक Harbin 9 helicopter land attack missile के साथ तैनात किए जा सकते हैं। यह समय पाकिस्तान नेवी की फ्रंट वारशिप के तौर पर जानी जाती है, विशेषकर तब जब पाकिस्तान की खालिद क्लास की तीनों ही सबमरीन अभी एक्टिव कंडीशन में नहीं है और उन्हें तुर्की द्वारा अपग्रेड किया जा रहा है। आखिर में बात करते हैं F-16 fighter falcon की, जिसकी 45 यूनिट्स अभी भी पाकिस्तान एयरफोर्स के पास एक्टिव हैं और यह दुनिया का सबसे ज्यादा बिकने वाला और सबसे अधिक मिशंस में अपनी ताकत दिखाने वाला फाइटर जेट है, इसलिए उसकी काबिलियत पर कोई शक नहीं किया जा सकता। पाकिस्तानी पायलट्स लंबे समय से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और इसे हर तरह से इस्तेमाल करना जानते हैं और यह अब तक पाकिस्तान की एयरफोर्स में सबसे रिलायबल एयरक्राफ्ट माना जा सकता है। फिलहाल यही नहीं, पाकिस्तान की मिलिट्री में मौजूद टॉप 10 सबसे बेस्ट वेपन्स पुराने पाकिस्तान और भी नए नए हथियार को अपनी सेना में शामिल करने वाला है, जिनकी अपडेटेड जानकारी हम आगे वाली आने वाली वीडियो में भी दे सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जय हिंद।